ओम गण गणपते नमहा स्री गुरुदे वदत नमस्कर मित्रो प्रोफिट 666 चानल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे आज इस वीडियो में मैंने खतरनाक से खतरनाक और बोर्सो पुरानी उपरी हवा या बाधा जैसे की नकारात्मक उर्जा और नकारात्मक अद्रुष्य जीव, काला जादू टोना, जारन, मारन, वशिकरन, उच्चाटन जैसे तांत्रे की प्रयोग, बुरी नजर, शाप, हाय, बद्दुआ को तुरंत उखाड फेगने के एक अत्यनत सटिक उपरी हवा नाशक उपाई के बारे में जानकारी दे रही हूँ जो कलियोग के इस अत्यनत खतरनाक काल में सर्व लोगों के लिए एक रामबान उपाई साबित होगा इस उपाई में एक संख्यात्मक यंद्र का प्रयोग किया जाता है, जिसको बनाने के दो तरीके है पहले तरीके से उपरी हवा से साधक अपना बचाओ कर सकता है यानि कि उपरी हवा साधक के आभा को भेद कर उसके शरीर में नहीं पहुच सकती है और दूसरा तरीका ऐसा है कि अगर साधक पहले से ही नकारात्मक उर्जा से प्रभावित हो तो उसे परिशान करने वाली सारी नकारात्मक शक्तियों को तुरन बगाया जा सकता है आगे इस वीडियो में मैंने इन दोनों तरीकों के बारे में बताया है इसलिए वीडियो आखिर तक देखिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो गुरुप या सस्क्राइब करना मत भुलिए और टुरन नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करे उपरी हवा से बचने के लिए साधक को किसी भी दिन सवेरे स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्रधारन करके सफेद रंग के कागच पर केसर की स्याही से एक नुकिले लकडी के टुकडे से आगे बताये हुए सोला अंकों को लिखना है और फिर उसके सामने लोबान का धुप प्रजवलित करके अपने इश्ट देवता का अशिरवाद लेना है और फिर उस कागच के टुकडे को फोल्ड करके एक धातू या कपड़े के तावीज में डाल कर अपने गले में धारन करना है केसर की स्याही बनाने के लिए केसर में थोड़ी सी पानी की बुन्दे डाल कर उसकी स्याही बनानी है अब मैं आपको दुसरा तरीका बता रही हूँ अगर आप पहले से ही उपरी हवा से प्रभावित हो तब आप किसी भी दिन एक शम्शान भुमी या कब्रस्तान या ग्रेवियार्ड में चाकर वहा से थोड़ी सी मिट्टी उठा कर अपने घर पे लानी है और उस मिट्टी में थोड़ी सी पानी की बुन्दे बिला कर उसकी साही बना कर एक नुकिले लकडी के टुक्रे से सफेद रंग के कागच पर इन अंकों को लिखना है फिर उसके सामने लोबान का दूप प्रजवलीद करके अपने इश्ट देवता का अर्शिरवाद लेने के बाद उस यंत्र को फोल्ड करके एक पीली रंग के तावीज में डाल कर अपने दाहिने हाथ की बाहे यानि की भुजा पर धारण कर सकते हो अब मैं आपको यंत्र कैसे बनाना है वह बता रही हूँ गुर्पया ध्यान से सुनिए इस यंत्र को लिखने की किसी भी प्रकार की चाल नहीं है अंकों को किसी भी करम में या किसी में भी भाशा में लिखा जा सकता है मैंने इस वीडियो के अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अब मैं आपको यंत्र कैसे बनाना है वह बता रही हूँ गुरुपया ध्यान से सुनिए नमुने की तौर पर मैंने सफेद रंग के कागच पर लाल रंग की स्याही के पैन से एक यंत्र बनाया है यहो देखिए मैंने एक स्क्वेर निकाला है उसके अंदर छोटे 16 स्क्वेर है और उसमें कुछ अंक लिखे है अंक तो मैंने अंग्रेजी में लिखे है अगर आप चाहे तो इन्हें हिंदी में या अपने मात्रुवाशा में भी लिख सकते हो अंक इस प्रकार से है 85, 65, 1, 45, 6, 23, 26, 15, 25, 8, 85, 11, 8, 83, 84, 85 अगर आपको हमारा चनल पसंद आ गया हो तो गुरुपया सस्क्राइब करना मत बुलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे